दोस्तों, अगर आप भी अर्शदीप सिंह को शानदार खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, दो गेंदों पर दो विकेट चटकाकर अर्शदीप सिंह ने पंजाब को दिलाई असंभव सी जीत तो खुशी से उछल पड़ी प्रीति जिंटा। फिर इस खिलाड़ी की तारीफों के पुल बांधते हुए उन्होंने कह दिया कुछ ऐसा कि सुनकर आपके भी चेहरे पर मुस्कान आ जाएगी। तो आखिरकार क्या कुछ बताया प्रीति जिंटा ने अपनी टीम की ऐतिहासिक जीत के बाद? दिलों को छू लेने वाले इनके बयान का पूरा वीडियो हम आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, अर्शदीप सिंह और सैम करन में कौन है पंजाब की जीत का असली हीरो? हमें नीचे comment करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, वानखेड़े के मैदान पर मेहमान पंजाब ने ऐसा चमत्कार किया कि अपने घर में ही मुंबई इंडियंस को घुटने टेकने पर मजबूर होना पड़ा, जहाँ पंजाब की जीत के सबसे बड़े हीरो बनकर बाएँ हाथ के उभरते हुए सितारे अर्शदीप सिंह, जिन्होंने अपनी घातक गेंदों से इस कदर तबाही मचाई कि सितारों से सजा मुंबई का बल्लेबाजी क्रम भी पूरी तरह से तहस नहस हो गया। आपको बता दें, पहले बल्लेबाजी करने उतरी पंजाब के लिए कप्तान सैम करन के साथ हरप्रीत भाटिया की तूफानी बल्लेबाजी और अंत में उतरे जितेश शर्मा के विस्फोटक चार छक्कों की बदौलत उन्होंने 20 ओवर में 214 रन बना लिए थे। इतने विशाल रनों का लक्ष्य का पीछा करते हुए मुंबई की शुरुआत बेहद खराब रही थी और ईशान किशन बहुत जल्द पवेलियन चलते बने, जिनका शिकार अर्शदीप सिंह ने किया था। लेकिन उसके बाद कैमरन ग्रीन के साथ मिलकर रोहित शर्मा ने मोर्चा संभालते हुए पंजाब के गेंदबाजों को रिमांड पर लेना शुरू कर दिया। देखते ही देखते इन दोनों के बीच एक मैच टर्निंग पार्टनरशिप हो गई थी। हालाँकि बहुत गलत समय पर रोहित का विकेट गिरा तो कैमरन ग्रीन भी चलते बने, जिसके बाद तो पंजाब को अपनी जीत दिखने लगी थी। तब सूर्या के साथ timdavid ने उनके सभी इरादों पर पानी फेरते हुए गेंदों को तारामंडल में भेजना शुरू कर दिया। देखते ही देखते सूर्या अर्धशतक पार कर चुके थे। तब गेंदबाज करने आए अर्शदीप सिंह ने इस खिलाड़ी को चलता कर अपनी टीम की वापसी का शंखनाद किया, जिसके बाद मुकाबला अंतिम ओवर तक पहुँच गया। मुंबई के वानखेड़े में उन्हें जीत के लिए केवल 16 रन चाहिए थे। सामने timdavid और तिलक वर्मा जैसे खूंखार बल्लेबाज थे। कौन सोच सकता था कि अर्शदीप सिंह यहाँ से पंजाब को जीत दिला पाएँगे, लेकिन इस गेंदबाज ने अपनी घातक गेंदबाजी से तिलक वर्मा के साथ साथ निहाल वधेरा को क्लीन बोल्ड कर न सिर्फ अपनी टीम को जीत दिलाई बल्कि उनके विकेट भी तोड़ दिए थे। इसके बाद तो पंजाब की मालकिन प्रीति जिंटा की भी खुशी का ठिकाना नहीं है। जी हाँ, उन्होंने मुकाबला खत्म होने के बाद अर्शदीप सिंह से मुलाकात की तो वहीं उनके तारीफों के पुल बांधते हुए उन्होंने कहा, ये है मेरे फेवरेट खिलाड़ी अर्शदीप सिंह, जो कभी मुझे निराश नहीं करते। मुझे आप पर गर्व है अर्शदीप, आपने मेरा दिल जीत लिया। ऐसा ही प्रदर्शन देखने के लिए मैं इंतजार कर रही थी। आपने और हमारी पूरी टीम ने दमदार परफॉर्मेंस की है। आप सबकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। आप सबको देखकर तो मुझे ऐसा लग रहा है कि हम बहुत जल्द आईपीएल चैंपियन बन जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, प्रीति जिंटा ने तो अर्शदीप सिंह के साथ आईपीएल चैंपियन बनने का सपना भी सजा लिया है। लेकिन आपको क्या लगता है, पंजाब आईपीएल प्लेऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी या नहीं? अपनी राय हमें नीचे comment बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।